ओम शांति। यह बाबा की सेवा के लिए नया चैनल चालू किया है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम शांति।
ओम शांति। आज दिनांक 12 march 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो वरदान दिया, वरदान का मनन कर उसका स्वरूप बनेंगे। बाबा वरदान में बोले, बिजी रहने के सहज पुरुषार्थ द्वारा निरंतर योगी निरंतर सेवाधारी भव। आज पिता परमात्मा निराकार, हम निराकार आत्माओं को निरंतर सेवाधारी निरंतर योगी भव का वरदान दे रहे हैं। वरदान में बाबा कह रहे हैं, बिजी रहने के सहज पुरुषार्थ द्वारा निरंतर योगी निरंतर सेवाधारी भव। डिटेल में बाबा बोले, ब्राह्मण जन्म है ही सदा सेवा के लिए। जितना सेवा में बिजी रहेंगे उतना सहज ही मायाजीत बनेंगे। इसलिए जरा भी बुद्धि को फुर्सत मिले तो सेवा में जुट जाओ, सेवा के सिवाय समय नहीं गवाओ। अर्थात बाबा हम बच्चों को इस श्रेष्ठ संगम युग के समय का, वह श्रेष्ठ ब्राह्मण जन्म का श्रेष्ठ कर्म बता रहे हैं कि जब बच्चों को ब्राह्मण जन्म प्राप्त होता है तो यही स्मृति रहे कि सदा सेवा अर्थ यह जन्म मिला है। जितना जितना ब्राह्मण बच्चे सेवा में बिजी रहेंगे उतना उतना माया से मुक्त रहेंगे, माया पर विजय प्राप्त करेंगे, माया उनसे दूर भागेगी। तो बाबा कहते, इसलिए कभी भी फुर्सत मिले तो बुद्धि को सेवा में बिजी कर दो, क्योंकि मन बुद्धि जब सेवा में बिजी होंगे तो माया का कैसा भी रूप हो वह ब्राह्मण बच्चों को टच नहीं कर पाएगा। इस श्रेष्ठ संगम युग पर एक एक सेकंड अमूल्य है। उस एक एक सेकंड का सदुपयोग करना इस ब्राह्मण जन्म के समय, संकल्प, श्वास तथा जो भी खजाने पिता परमात्मा से प्राप्त होते हैं उन्हें सफल करना, यही ब्राह्मण जीवन का लक्ष्य है। तो जितना जितना सेवा में मन बुद्धि को बिजी रखेंगे उतना उतना सतयुग में श्रेष्ठ पद प्राप्त कर सकेंगे और इस संगम युग पर खुद को माया से उपराम रख सकेंगे। अर्थात पांच तत्वों की पुरानी दुनिया, पांच तत्वों के पुराने देह, देह के संबंध से मुक्त रहने की सहज युक्ति है, सेवा में बिजी हो जाओ।
तो अपना एक एक समय, एक एक संकल्प, एक एक श्वास सेवा अर्थ लगाने वाले बच्चे सच्चे ब्राह्मण हैं, मायाजीत सहज बन जाते हैं और खुद को न्यारा और प्यारा सहज बना लेते हैं। आगे बाबा बोले, चाहे संकल्प से सेवा करो, चाहे वाणी से, चाहे कर्म से, अपने संपर्क और चलन द्वारा भी सेवा कर सकते हो। सेवा में बिजी रहना ही सहज पुरुषार्थ है। बिजी रहेंगे तो युद्ध से छूट, निरंतर योगी, निरंतर सेवाधारी बन जाएंगे। तो बाबा निरंतर योगी अर्थात श्वासोश्वास याद में रहना, निरंतर सेवाधारी अर्थात समय संकल्प श्वास एक एक सेकंड सेवा अर्थ लगाना, जिसकी सहज युक्ति बाबा बताते कि चाहे संकल्प से सेवा करो, चाहे बोल से सेवा करो, चाहे कर्म से सेवा करो, सेवा ही सच्चा पुरुषार्थ है, तीव्र पुरुषार्थ है। तो जब तुम सेवा अपने चाल चलन रहन सहन संपर्क में करते हो, चाहे सेवा वाणी से हो, संकल्प से हो, या बोल से हो, कर्म से हो, तो तुम सहज मायाजीत बन जाएंगे और सहज योगी सेवाधारी बन जाएंगे। तो बाबा की श्रीमत इस श्रेष्ठ संगम युग पर श्रेष्ठ ब्राह्मण जन्म का यही लक्ष्य रहे कि सेवा अर्थ यह जन्म मिला है। एक एक समय, एक एक संकल्प, एक एक बोल, एक एक कर्म सेवा अर्थ सफल हो तो ही हम सहज योगी, निरंतर योगी बन सकेंगे। यही हमारे जन्म का पुरुषार्थ है, अर्थात लक्ष्य है। Slogan में बाबा बोले, आत्मा को सदा तंदुरुस्त रखना है तो खुशी की खुराक खाते रहो। आत्मा को सदा तंदुरुस्त रखना है तो खुशी की खुराक खाते रहो। अर्थात बाबा हमें इस संगम युग पर अनेक खजाने देते हैं, अनेक प्राप्तियां कराते हैं और कहते हैं पुरानी दुनिया को भूल, एक मुझ बाप को याद करो, सर्व संबंध मुझसे अनुभव करो, सर्व प्राप्तियां मुझसे अनुभव करो। तो आत्मा को पावरफुल बनाना, तंदुरुस्त बनाना, इसकी सहज युक्ति यही है कि इस संगम युग की प्राप्तियों को स्मृति में लाओ, उनका मनन चिंतन करो और उसी उमंग उत्साह में उछलते रहो। तो यही ब्राह्मण जीवन की खुशी की खुराक है, इसी से आत्मा तंदुरुस्त बन जाएगी। आज बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो सार सुनाया उसका मनन करेंगे। बाबा बोले, मीठे बच्चे, बेहद के बाप से सदा सुख का वर्षा लेना है तो जो भी खामियां हैं उन्हें निकाल दो। पढ़ाई अच्छी रीति पढ़ो और पढ़ाओ। बेहद के बाप से सदा सुख का वर्षा लेना है तो जो भी खामियां हैं उन्हें निकाल दो। पढ़ाई अच्छी रीति पढ़ो और पढ़ाओ। प्रश्न किया बाबा ने, बाप समान सर्विस के निमित्त बनने के लिए कौन सा मुख्य गुण चाहिए? बाप समान सर्विस के निमित्त बनने के लिए कौन सा मुख्य गुण चाहिए? उत्तर में बाबा बोले, सहनशीलता का। देह के ऊपर टू मच मोह नहीं रखना है, योग बल से काम लेना है। जब योग बल से बीमारियां खत्म होंगी तब बाप समान सर्विस के निमित्त बन सकेंगे। दूसरा प्रश्न किया बाबा ने, कौन सा महापाप होने से बुद्धि का ताला बंद हो जाता है? कौन सा महापाप होने से बुद्धि का ताला बंद हो जाता है? उत्तर में बाबा बोले, यदि बाप का बनकर बाप की निंदा कराते हैं, आज्ञाकारी वफादार बनने के बजाय किसी भी भूत के वशीभूत होकर डिससर्विस करते हैं, कालापन नहीं छोड़ते हैं, तो इस महापाप से बुद्धि का ताला लग जाता है। गीत सुनाया बाबा ने, कौन कौन आया मेरे मन के द्वारे, कौन आया मेरे मन के द्वारे। धारणा में मुख्य सार बाबा ने सुनाया, पहला, कर्मेंद्रियों से कोई भी विकर्म नहीं करना है, ऐसी कोई चलन नहीं चलनी है जिससे अनेकों की बददुआएं निकले। अपने भविष्य का ख्याल रख पुण्य कर्म करने हैं। कर्मेंद्रियों से कोई भी विकर्म नहीं करना है, ऐसी कोई चलन नहीं चलनी है जिससे अनेकों की बददुआएं निकलें। अपने भविष्य का ख्याल रख पुण्य कर्म करने हैं। दूसरा पॉइंट बाबा बोले, अंदर जो भी कालापन है, देह अभिमान के कारण भूतों की प्रवेशता है, उन्हें निकाल देना है। ज्ञान से अपना श्रृंगार कर सपूत बच्चा बनना है। अंदर में जो भी कालापन है, देह अभिमान के कारण की भूतों की प्रवेशता है, उन्हें निकाल देना है। ज्ञान से अपना श्रृंगार कर सच्चा सपूत बनना है। ये थे बाबा के महावाक्य। अच्छा, ओम शांति।